एनएचएआई की लापरवाही इन दिनों राहगीरों के लिए मुसीबत बनी हुई है, जिसके चलते आए दिन छोटे मोटे हादसे होते रहते हैं। मामला टाउनशिप स्थित कदम विहार कॉलोनी के मोड़ का है, जहां एनएचएआई की कार्यदायी संस्था ने टाउनशिप चौराहे वाले फ्लाईओवर से कदम विहार मोड़ पर उतरने वाले वाहनों के लिए डिवाइडर बनाकर एग्जिट बनाया है, जिससे टाउनशिप पर सड़क हादसे होने की संभावना बढ़ गई है। कदम विहार मोड़ पर एनएचएआई की कार्यदायी संस्थाओं ने highway पर चढ़ने वाले वाहनों की एंट्री बंद करने के लिए एग्जिट बनाया था, लेकिन highway पर चढ़ने वाले वाहनों की एंट्री अभी भी नहीं रुक रही है, जिसके चलते आए दिन सड़क हादसे होते रहते हैं। यहाँ बनाए गए डिवाइडरों में एनएचएआई द्वारा रिफ्लेक्टर का प्रयोग नहीं किया गया है, जबकि इन दिनों ठंड के मौसम ने दस्तक दे दी है। कोहरे में सुरक्षित सफर के लिए एनएचएआई द्वारा विशेष सावधानियां बरतनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। टाउनशिप का सर्वे रोड शहर के व्यस्तम सर्वे रोड में एक है। यहाँ प्रतिदिन लोगों को सड़क पर लगने वाले जाम के जाम की समस्या का सामना करना पड़ता है।
एनएचएआई की लापरवाही इस कदर इन दिनों इतनी लोगों के लिए मुसीबत बनी हुई है, कहें तो आप देख सकते हैं ये एनएचएआई द्वारा ये डिवाइडर बनाया गया था, ये यहाँ से वाहनों के उतरने के लिए ये कट बनाया गया था, जबकि आप देख रहे हैं रोडवेज है, ये बस जा रही है यहाँ से और ये बस चढ़ रही है, यानी कि जो दिल्ली की तरफ से जो आगरा की ओर जो वाहन जाने वाले हैं वो यहाँ से जाते हैं और यहाँ जो उतारने के लिए जो कट बनाया गया था वहाँ से वाहन चढ़ रहे हैं। यानी कि कहा जाए तो ये डिवाइडर बनाया हुआ है। मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि इस डिवाइडर पे थोड़ा फोकस करें। रात्रि में जब वाहन दोनों तरफ से आते हैं, ये सर्विस रोड सबसे व्यस्त सर्विस रोड है, आप देख सकते हैं यहाँ पे वाहन चढ़ते हैं, वाहन चढ़ने से ये रोड भी जो डिवाइडर है ये डिवाइडर टूट चुका है। अगर लापरवाही की कही जाए तो एनएचएआई की इस कदर एक लापरवाही रही है कि यहाँ डिवाइडर पे जो रिफ्लेक्टर्स जो लगाने चाहिए थे वो रिफ्लेक्टर्स अभी तक नहीं लगाए गए हैं। यानी कि ठंड का मौसम है, सर्दी ने कोहरे ने भी दस्तक देना शुरू कर दिया है। जो वाहन रात्रि में जाते हैं आते हैं, जो उतरते हैं यहाँ से, उनके लिए देखने के लिए डिवाइडरों पे किसी भी तरीके के कोई भी रिफ्लेक्टर्स नहीं लगाए गए हैं, जिससे उन्हें ये पता चल सके कि यहाँ पे ये कट है, यहाँ से वाहनों को चढ़ने या उतरने के लिए एक रास्ता है। पहले इस कट को खोल दिया गया था, ये डिवाइडर अब बीच में बना दिया गया है एनएचएआई के द्वारा। जब से ये डिवाइडर बना है तब से यहाँ पे कहीं ना कहीं दुर्घटनाएं बढ़ने लगी हैं। आप देख सकते हैं वाहन लोगों की कही जाए तो लोग अपनी जान की फिक्र इन दिनों नहीं कर रहे हैं और आते हैं जाते हैं, जो भी राहगीर हैं कहा जाए तो यहाँ से चढ़ भी रहे हैं और उतर भी रहे हैं, यानी कि उनकी जान जोखिम में लगी रहती है। टाउनशिप के लिए ये फ्लाईओवर बनाया गया था। टाउनशिप के जो वाहन हैं मथुरा रिफाइनरी नगर से या इधर से जो कॉलोनियों में सैकड़ों कॉलोनियाँ हैं, सैकड़ों गांव हैं जिनके लिए ये लिंक रोड गया हुआ है। यहाँ से कदम विहार से कोयला अलीपुर, रोची बांगर, काफ़ी ऐसे गांव हैं, मदनपुरा वगैरह, जहाँ से ये रोड से वाहन जाते हैं। सैकड़ों वाहन यहाँ से आते हैं जाते हैं डेली, और इसके बावजूद भी अभी तक किसी भी तरह की एनएचएआई द्वारा कोई भी इस समस्या का निस्तारण नहीं कराया गया है। दूसरी बात कही जाए तो यहाँ पे ये जो वाहन है, मार्केट है, ये एक बड़ा एक मार्केट है टाउनशिप का, और टाउनशिप के मार्केट के बाहर कहीं ना कहीं दुकानों के सामने वाहन भी खड़े हो जाते हैं, जिनके कारण जाम लगने की जो उपस्थिति है वो बनी रहती है। देखने वाली बात यह होगी कि आखिर कब जाकर एनएचएआई कुंभकर्णी नींद से जागेगा। जो हो सकता है कि ये डिवाइडर, ये एग्जिट पॉइंट एनएचएआई ने अपने मानकों के अनुरूप बनाया हो, लेकिन कहीं ना कहीं धरातल पर यह मानकों के अनुरूप नहीं है। Dinesh Singh Karkar, neo news, Mathura.